नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। और आज जो जानकारी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं आपके फ्यूचर को लेकर के और आपके करियर को लेकर बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए वीडियो को ज़रूर कंप्लीट देखिए ताकि आपको पूरा समझ में आ सके। तो जितने भी लोग, चाहे वो स्टूडेंट हों, अभी एडमिशन लिया है आप लोगों ने, चाहे आप लोग Lab technician जो आप लोग बन चुके हैं लैब टेक्नोलॉजिस्ट मेडिकल फील्ड में, और जितने लोग अभी काम कर रहे हैं आप लोग, और जो कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सभी लोगों के लिए वीडियो है। आप लोग ज़रूर समझने की कोशिश कीजिएगा मेरी बातों को, ताकि आपको इस बात से मालूम चल सके कि आपका फ्यूचर किस तरीके से ब्राइट होने वाला है। तो आपको जो है मैं बहुत सारी जानकारी आप लोगों को देने वाला हूँ इस video में। पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और सबसे पहली चीज़ तो मैं आप लोगों को बता दूं कि जो बजट आप लोगों को देखने को मिला होगा इंडिया का या फिर अपने मध्य प्रदेश का या अलग-अलग राज्यों का, तो सबसे ज़्यादा फोकस जो किया गया है वो हेल्थ डिपार्टमेंट को लेकर के किया गया है। इसके पीछे रीज़न भी है, क्योंकि अभी आप जब समय देख रहे हैं कोरोना काल का, उसके बाद जो है लोगों में एक जागरूकता उत्पन्न हुआ है वो अपने हेल्थ को लेकर के। तो हेल्थ चेकअप को लेकर के जो है बहुत सारा जागरूकता समाज में या लोगों के बीच में ये चीज़ उत्पन्न हुआ है। अभी पहले भी नंबर ऑफ़ पेशेंट बहुत कम इस चीज़ में इंटरेस्टेड रहते थे, लेकिन अब जब हम देख रहे हैं अपने हॉस्पिटल्स में सभी जगह पर, तो नंबर ऑफ़ पेशेंट बढ़ चुके हैं। वो इसलिए क्योंकि वो हर कोई चाहता है कि हम अपना हेल्थ चेकअप समय समय पर कराते रहें। इससे बेनिफिट क्या होगा कि डॉक्टर भी उनको सजेस्ट कर रहा है कि भैया आप समय समय पर अपना हेल्थ चेकअप करवाते रहें, जिसमें इंपॉर्टेंट योगदान हमारा होता है जो हम लैब में काम करते हैं। हम उनका Blood test या बाकी चीज़ों का टेस्ट जो है करके देते हैं रिपोर्ट, उसके अकॉर्डिंग उनको मालूम चलता है कि उनको कोई डिसीज़ या बीमारी तो नहीं है। तो इसलिए हमारा बहुत ही इम्पोर्टेंट और महत्वपूर्ण योगदान हमारा इस फील्ड में होता है। तो हम सौभाग्यशाली हैं, आप भी सौभाग्यशाली हैं कि हम इस फील्ड में हैं स्वास्थ्य विभाग में, और इस पर फोकस किया गया है। और सबसे ज़्यादा बजट भी जो पास हुआ है उसमें इसमें इंक्रीज किया गया है बजट को, और पैसे भी इन्वेस्ट इसमें सरकार करेगी। तो इससे होगा क्या फ़ायदा, जैसे कि मध्य प्रदेश का न्यूज़ मैं आपको बता देता हूँ। इसमें ये कहा गया है कि इसमें निरामय योजना स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार के लिए किया जाएगा और 9 Medical College श्योपुर, राजगढ़, मंडला, सिंगरौली, नीमच, मंदसौर, दमोह, छतरपुर, सिवनी में खोले जाएंगे। तो 9 Medical College अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है और 9 Medical College होने से अलग-अलग डिपार्टमेंट में Lab technician सारे मेडिकल कॉलेजों में, उसके अलावा हॉस्पिटल्स होंगे। काम जब वहाँ पर स्टार्ट होगा उसके अंदर सारे जो भी pathology लैब होगा उसमें Lab technician, तो कितना सारा वैकेंसी जो है इसमें आने वाला है। तो इसके लिए आप केवल, मैं मध्य प्रदेश की बात नहीं कर रहा हूँ, पूरे ऑल इंडिया में अलग-अलग स्टेट में, राज्य में हेल्थ डिपार्टमेंट को बूस्ट किया जा रहा है, ठीक है। तो इसके लिए चाहे Medical College हो या एम्स हो या फिर हॉस्पिटल्स हों, ये तो अब बनने वाले हैं। तो इसलिए जो है आप लोगों को मैं ये बात बताने वाला हूँ, जितने भी लोग तैयारी कर रहे हैं या आप लोग पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको अलर्ट इस बात से रहना है कि जानकारियों को इकट्ठा करना है। न्यूज़ पढ़िए, अपने एरिया में, अपने राज्य में कहाँ पर कौन सी चीज़ें हो रहा है, कौन सा निर्माण कार्य हो रहा है, स्वास्थ्य विभाग को लेकर के कौन-कौन सी घटनाएं हो रही हैं, उस पर आपको फोकस करना है। जब आप जागरूक रहेंगे <clears throat> तो इन सारी चीज़ों के बारे में पता होगा आपको, तो आसानी से आप वहाँ तक पहुँच सकते हैं और आपको जॉब आसानी से मिल जाएगा। तो इसके लिए चाहे कंपटीशन एग्जाम हो या इंटरव्यू बेसिस पे, आप सभी चीज़ों के लिए तैयार रहिएगा। तो इसलिए आपको मैं ये वीडियो के माध्यम से बताना चाहता हूँ कौन-कौन सी बातों को आपको ध्यान देना है। सबसे पहली चीज़ कि ये Medical College और बिल्डिंग बनने में ज़्यादा समय नहीं लगता। अब जो है एडवांस चीज़ें होती हैं तो समय ज़्यादा बिल्कुल नहीं लगता, बहुत जल्दी से जो है ये निर्माण कार्य चालू हो जाता है। एक साल दो साल लगते हैं और आपका फैकल्टी जो है वहाँ पर भरना चालू हो जाता है। इसलिए आप लोग इन सब चीज़ों के लिए तैयार रहिएगा। जब भी वैकेंसी आए या फिर इंटरव्यू हो तो आप जो है जब अलर्ट रहेंगे, आपको जानकारी होगी तो आपको जो है, और मेरे को भी होगा तो मैं वीडियो बना करके आप लोगों को तो बता ही देता हूँ, लेकिन आपको अपने स्तर पर जागरूक रहना पड़ेगा, तो जा कर के आपको आसानी से जॉब मिल जाएगा। तो जितने लोग संविदा में भी हैं वो भी आप सुन लीजिए, संविदा का जॉब भी अच्छा है, आप लोग करते रहिए और कोई भी आपको जॉब से निकालता नहीं है। आप आराम से अपने जगह पर काम करते रहिए। जैसे ही आपको मौका मिलता है कंपटीशन एग्जाम का, वो भी आप फाइट कीजिएगा। और इसके लिए जो हमारा मेन सेकंड चैनल जो है Dinesh kumar के नाम पर, वहाँ केवल और केवल आपको कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कराया जा रहा है। आपको सारे mcqs, बहुत सारे ढेर सारे mcqs को एक्सप्लेन करके आपको दिया जाएगा, और ताकि आपकी और भी अच्छे से तैयारी हो सके, तो आप आसानी से आप सवाल को जो है वहाँ पर कवर कर सकते हैं और अच्छे नंबर आप ला सकते हैं। और जितने भी लोग एग्ज़ाम दिए हैं, रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं अलग-अलग जगह पर, आप लोगों को जो है निराश नहीं होना है। जिनका कम नंबर आया है, कई लोगों का सिलेक्शन होगा उसमें, तो वो भी इस फील्ड में आएंगे, काम करेंगे। तो आप सभी का स्वागत है। और जितने लोगों का नंबर कम आया है, निराश नहीं होना है, दोबारा से आप फोकस होकर के तैयारी करिए। मेरा कहने का मतलब ये है, आप जो है फोकस रहकर तैयारी करेंगे, नेगेटिव थॉट आपके दिमाग में नहीं रहना चाहिए, पॉजिटिव थॉट लेकर के आप बैठ जाइए, तैयारी कीजिए, काम करते रहिए और प्रैक्टिकली वर्क करते रहिए और अपने आप को जो है थोड़ा सा अलर्ट रखिए, ताकि आप जब भी एग्ज़ाम होगा तो आप सबसे आगे होंगे और ज़्यादा नंबर आपके होंगे। ठीक है, तो इस बात को जो है आप विशेष ध्यान रखेंगे। आपके पास फ्यूचर बहुत ज़्यादा ब्राइट होने वाला है। अब आने वाले समय में जो है जब इस फील्ड को लेकर के इतना फोकस किया जा रहा है तो आप समझ सकते हैं कि हम इसमें कितना योगदान दे सकते हैं। ठीक है, चाहे आप प्राइवेट फील्ड में ले लीजिए या फिर गवर्नमेंट फील्ड में, दोनों फील्ड में इसमें फ्यूचर अब ब्राइट होने वाला है, क्योंकि लोग अलर्ट हो रहे हैं अपने हेल्थ को लेकर के, बाकी चीज़ों को लेकर के। तो स्वाभाविक बात है कि आने वाले समय में जो है इसमें बहुत ज़्यादा फ्यूचर ब्राइट होने वाला है। अब जो स्टूडेंट है तैयारी कर रहे हैं, आप लोगों के लिए क्लासेस रेगुलर आते रहेंगे समय समय पर, इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर के आप लोगों के साथ हम थ्योरिकल विथ प्रैक्टिकल आप लोगों के साथ डिस्कस करते रहेंगे। प्रैक्टिकल पार्ट ज़्यादा होगा क्योंकि उससे आपको क्लियर कट समझ में आ जाता है कौन कौन सी चीज़ें हो रही हैं, ठीक है। उसके अलावा जितने लोग एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं आप लोगों के लिए भी वीडियोस आते रहेंगे, आप लोगों के लिए कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम वाली वीडियोस आते रहेंगे और जो काम कर रहे हैं उनके लिए भी वीडियो आएंगे, काम किस तरीके से किया जाता है, कौन कौन सी बातें हैं। तो सभी को ध्यान में रखते हुए इस चैनल पर हम मार्गदर्शन आप लोगों को देते रहेंगे। आपका भी सहयोग बना रहेगा हमारे साथ, हम आशा करते हैं। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, कोई सवाल है तो कमेंट्स कीजिए, सबका कमेंट्स मैं रीड करूँगा, कोशिश करूँगा रिप्लाई करने का। कोई सवाल है तो आप ज़रूर बताइएगा। और आप सभी लोगों को शुभकामनाएं और आने वाले समय के लिए, ताकि आप लोग अच्छे से मेहनत कीजिए, लगन से मेहनत कीजिए। और समय जो है बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए समय को बर्बाद ना करें, अच्छे से आप पढ़ाई कीजिए और नोट्स अपना खुद का बनाइए, जहाँ से भी आप पढ़ें अपना नोट्स खुद बना करके तैयार करके रखिए, उसी नोट्स से आपको पढ़ना है, आगे भी पढ़ना है और रिवीजन भी आपको अपने ही नोट्स से करना है, दूसरे के नोट्स आप ना मांगें, अपने नोट्स बनाएं खुद बैठ करके मेहनत करेंगे तो उसका फल आपको मिलेगा, दूसरे का नोट्स लेकर के आप नहीं पढ़ पाएंगे, इसलिए विशेष ध्यान रखिए, अपना नोट्स बैठ करके खुद बनाइए। हम भी बनाते हैं, आप भी बनाइए, हम आपको भी प्रेरित करते हैं। हम किसी से उम्मीद नहीं करते कि हम हमें किसी का नोट्स मिल जाए, हम खुद बैठ करके अपना बुक निकालते हैं और उस टॉपिक का नोट्स बना करके आप लोगों के लिए लेकर के आते हैं। तो यही मुझे कहना था। Thank you so much. और आगे भी इसी तरीके से आप हमारा सहयोग करते रहिए, हम भी आप लोगों को मार्गदर्शित करते रहेंगे। Thank you so much.